Hello and welcome to the KNOWLEDGE SOURCE. US has imposed sanction on Turkey over buying of S-400 defense missile system. तो आज के सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे यूएसए ने क्यों इम्पोर्टेंट ये सैंक्शंस लगाया है जो Turkey के ऊपर है, और क्या ऐसे मेजर अल्टरनेटिव्स थे जो यूएस अभी Turkey को प्रोवाइड कराना चाहता था और इसके बावजूद Turkey ने ये S-400 missile खरीदा है। तो इस सेशन में हम ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमारे Telegram चैनल और Facebook चैनल पे आके हमसे जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दी हुई है। सो देखिए, अभी US President Donald Trump है जो उनकी एडमिनिस्ट्रेशन जो है अराउंड फिफ्टींथ ऑफ जनवरी को ख़त्म होने वाली है। उन्होंने जाने से पहले एक और मेजर इम्प्लीकेशंस आने वाले एडमिनिस्ट्रेशन के लिए क्रिएट कर दिया है। इसमें उन्होंने Turkey के ऊपर एक और सैंक्शंस लगा दिया है, जहां पे Turkey ने अभी कुछ साल पहले ही, या फिर मैं बोलूँ कुछ महीने पहले ही स्पेसिफिकली, उन्होंने Russian air defence system जो S-400 है उसको उन्होंने टेस्ट किया है और उसको बाई करने के लिए वो फाइनलाइज भी करने वाले हैं। सो, अगर बात करूं मैं अभी रिलेशन अभी Washington और Ankara के बीच में लास्ट वन एंड हाफ ईयर से पहले से ही स्ट्रेन में थे, जब Turkey ने एक्विज किया Russia को S S four hundred missile system, और इसके बाद यूएस ने यह भी बोला है कि Turkey की जो एक्शंस है इन Syria और कन्फ्लिक्ट जो अभी Armenia और Azerbaijan में हुआ, और इसके बाद eastern Mediterranean में जो भी उसकी इंटरफेरेंस है उसके चलते यूएस बहुत इससे नाराज था, और इस पूरे कारणों के चलते जो है यूएस ने अभी Turkey के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए हैं। सो अगर मैं बात करूं अभी कि S four hundred missile क्या होता है, तो देखिए ये S four hundred missile एक USP Trump long range air defence system होता है, जो कि surface to air missile system होता है, जो कि कोई भी यूएवी, ड्रोन्स, क्रूज मिसाइल्स इन सब के ऊपर अटैक करके उनको डिस्ट्रॉय कर सकता है। सो, अगर इसकी रेंज के बारे में बात करूँ तो अराउंड 400 किलोमीटर तक इसकी रेंज होती है और मैक्सिमम एल्टीट्यूड 10,000 फीट तक होती है। स्पीड इसकी अराउंड 4800 मीटर पर सेकंड होती है, जो कि डिप्लॉयड किया जा सकता है 10 मिनट्स में। तो आप सोच सकते हैं इसकी कितनी लिथलिटी है। सो अब अगर आप 10 मिनट्स में इतनी ह्यूज रेंज की और इतने हाई एल्टीट्यूड पे भी आप इसको यूज कर सकते हैं, तो ये एक बहुत ही लीथल वेपन है। सो इसकी स्पेसिफिकेशन अगर बात करूँ तो ये कमांड कंट्रोल सिस्टम पे वर्क करता है कि जो कि मल्टीपल रडार यूनिट्स जो कि ऑटोमेट किया जाता है एक्विजिशन ऑफ फाइनल एंगेजमेंट। तो ये रहे S four hundred missile. सो अगर मैं बात करूं क्या ऐसे स्पेसिफिक रीजंस थे जो कि यूएस ने Turkey के ऊपर ये सैंक्शंस लगाए हैं, तो सबसे पहले यूएस ने कहा कि Turkey को उन्होंने बहुत पहले ही कहा था कि, और उनके हाईएस्ट लेवल पे उन्होंने न्यूमरस बार ओकेजन्स पे उन्होंने उनको ये बताया था कि S four hundred system जो कि आप डील करने वाले हैं वो एक इंडेंजर्स क्रिएट कर सकता है security of US military technology and personnel. और इससे क्या होता है कि जो भी प्रोवाइड अगर Turkey फंड प्रोवाइड करेगा Russia को, वो भी एक आ, संग, जो भी Russia के ऊपर यूएस ने कुछ दिन पहले ही सैंक्शंस लगाए थे, वो भी उनके अगेंस्ट है। सो इस इस कारणों से ये जो सैंक्शंस लगे हैं यूएस के द्वारा Turkey के ऊपर। सो Turkey ने पहले कहा, Turkey का ये कहना है कि ये जो डिसाइड वो मूव जो भी अगर आ, ये जो नो Turkey अभी गो हेड कर रहा है इस फाइनलाइजेशन में एग्रीमेंट में, तो इससे क्या होता है कि जो भी अल्टरनेटिव्स हैं, Turkey का ये कहना है कि जो NATO एलाइज है स्पेसिफिकली यूएस जो है, उन्होंने उसकी जो भी अल्टरनेटिव्स है S400 की, उनको ये प्रोवाइड नहीं किया गया है। और इसने ये भी कहा है Turkey ने कि जो भी अगर मैं बात करूँ अल्टरनेटिव वेपन्स हो सकते थे S400 के, उन्होंने कोई भी जैसे कि पैट्रियट मिसाइल जो यूएस का है वो उन्होंने फिजिबल दाम पे या फिर फिजिबल प्राइस पे Turkey को प्रोवाइड नहीं किया है। तो इसके चलते वो S four hundred decide S four hundred missile system जो है Turkey के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता था सिवाय कि वो S400 missile को Russia से खरीदे। सो अगर मैं बात करूं कि रिस्पॉन्स क्या रहा है Turkey और Russia से, तो देखिए टर्किश डिफेंस मिनिस्टर ने रिजेक्ट किया है ये क्लेम जो कि जो कि नेटो स्पेसिफिक अगर मैं यूएस के द्वारा ये बोला गया था कि S400 system जो है वो नेटो सिस्टम को जियो पैराडाइज कर सकता है और उसकी जो सिक्योरिटी इंप्लीकेशंस भी उसकी हो सकती हैं। तो इसमें टर्किश Turkey का ये रिस्पॉन्स आया है कि ये जो क्लेम है वो अनसस्टेनेबल है। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने हिमसेल्फ ये कुछ दिन पहले कहा था, या अब मैं बोलूँ कुछ महीने पहले कहा था कि ये जो Turkey का ये जो एक्विजिशंस है S400 missile, ये उनके सिस्टम में या फिर उनके स्पेसिफिक रीजन में जो अभी जियो पैराडाइज अभी है या फिर हॉस्टिलिटी है उसके चलते ये एक अच्छी एग्रीमेंट हो सकती है, ये यूएसए के ट्रंप जो है उन्होंने कहा था। Turkey ने फिर ये भी बोला है कि हम लोग रिटेलिएट करेंगे in manner and timing that will choose, और यूएस को कंसिडर करने के लिए जो अनफेयर डिसीजन ये इम्पोज किया गया है उसको रिकंसिडर करने के लिए Turkey से ये रिस्पॉन्स आया है। अगर मैं बात करूं Russia के फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लैवरोव ने ये मंडे को कहा है कि ये जो सैंक्शन Turkey के ऊपर लगाया गया है, जो कि वो परचेज S400 missile उन्होंने किया है, ये एक इलिजिटिमेट है। और इसके बाद उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो मैनिफेस्टेशन है वो एक एरोगेंट एटीट्यूड शो करता है टुवर्ड्स इंटरनेशनल लॉ, और ये एक मैनिफेस्ट करता है इलिजिटिमेट यूनिलेटरल कोअर्सिव मेजर्स जो कि कोई भी कंट्री के ऊपर इम्पोज किया जा सकता है फॉर their own benefits. ये हार्श वर्ड्स Russia के थ्रू ये आया है। सो, अगर मैं बात करूं क्या इसके इम्पैक्ट्स हो सकते हैं या फिर क्या इसके you know geo political अगर मैं बोलूं या फिर मैं बोलूं कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इसके क्या इम्पैक्ट क्रिएट हो सकते हैं, तो देखिए सबसे पहले तो ये हो सकता है, मे बी इसकी पॉसिबिलिटी है कि Turkey जो है अपना शिफ्ट जो है वो साइड का वो चेंज कर ले, और मिस्टर एडो एर्दोगन जो है वो पहले से उनकी अल्टरनेटिव फ्रंट क्रिएट करने की एक बात वो बोल रहे थे, और उसकी उनकी जो एक you know ambition है कि जो ओल्ड रिवाइव you know अपनी कैलिफेट का वो रिवाइव करना है फिर से जो पहले की ग्लोरी थी, और उनका ये भी एक एम्बिशन है कि वो पूरे मुस्लिम वर्ल्ड का एक वॉइस बने। तो इस कारण ऐसी पॉसिबिलिटी है कि मे बी टर्किश गवर्नमेंट जो है अभी की वो अपना शिफ्ट से यू नो चेंज करके एक you know another front create करने की कोशिश करें। और ये जो सैंक्शन है ये एक बहुत ही बड़ी इम्पोज्ड यू नो डिसीजन जो भी अभी आने वाली जो बिडेन की गवर्नमेंट है उनके लिए एक यू नो मेजर इम्पैक्ट ये होगा, क्योंकि अगर आप देखें जहाँ पे अभी यूएसए अगर वेस्टर्न कंट्रीज और सेंट्रल एशिया में अपनी फिर से इम्पोजिशन यू नो क्रिएट करने की कोशिश कर रही है, स्पेशली अगर बात करूं मैं अभी ईरान के साथ जो रिलेशन है, तो उस सिनारियोज में एक ये बहुत ही बड़ी यू नो ये डिसीजन है कि जहाँ पे Turkey के ऊपर ये इम्पोजिशन सैंक्शंस लगाई गई हैं। इसके बाद हम देखें कि जो वेस्टर्न एशिया जो पहले से ही जियोपॉलिटिकल मूवमेंट में अभी यू नो जा रही है, जहाँ पे ये सैंक्शंस ये मोर हॉस्टिलिटीज क्रिएट कर सकता है वेस्टर्न और सेंट्रल एशिया में। So that's it for today. मैं आशा करता हूं कि इस सेशन में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। So thank you as always for joining.